हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो अब तक हमने वियर्स की एक question करिए सारे concept हमने समझ लिए हैं अब मैं आज एक दूसरा question करूँगा इसके दूसरे examples देखेंगे मैं एक चीज़ आपको बता दू मैं ज्यादा question करने में believe नहीं करता है कम question करो लेकिन सारे concept clear रखो ठीक है similarly यह दूसरा क्वेश्चन है यह देखेगा यह आप नोट डाउन कर लेना ज़रा स्लाइड रोग के और स्लाइड रोग के आप यह नोट डाउन कर लो या इसका स्क्रीन शॉट ले लो तो नोट कर लिया चलो मैं आगे इसको पढ़ता हूं दब बैंक पास्बुक मतलब किसके हिसाब से बैंक के हिसाब से और मिस्टर एक्स शोर बैलन्स ओप रुपीज 45,000 ओन माई 31, 2019 ध्यान देना किस के हिसाब से बिजनेस के कैस्बुक के हिसाब से नहीं बैंक पास्बुक के हिसाब से ठीक है इसमें क्या क्या इंट्री जे चेक इसूट बिफोर 31 माई 2019 amounting to rupees 25,140 हैं not been presented for in cashment check issued by whom by business okay not presented for in cashment to check of rupee 3,900 and 2,350 were deposited by whom business into the bank on 31st May but the bank gave credit for the same in June 2019 there was also a debit in passbook of Rs.25 in respect of cheque degenerated on 31st May 2019 तो अब इसका हम solution करते हैं तो सबसे पहले तो बैंक ने बोला कि इसमें वी देखो इसमें क्या बोला कि यह जो आपकी सगेंड नमर की प्रॉब्लम है किदर गई किदर गई यह रहू यह बैंक पास्बुक ने बोला बैंक पास्बुक बैलेंस इतना तो अगर कुछ ना लिखा है तो हम मानेंगे यह फेबरेवल बैलेंस है ठीक है ठीक है ना तो हम चलते हैं मान के चलिए यह फेबरेवल बैलेंस तो बैलेंस एच पर पास्बुक इच 45,000 रुपीज अब क्या बोल रहा है चिक इशूड ठीक है बिफोर 31st में 2090 अमांटिंग तो 25,940 और वो प्रजेंट नहीं हुआ है इनकैस्मेंट के लिए तो आप ऐसे सिंपल सी चीज मानू यहां पर कैस बुक और यह बैंक वाले ठीक है तो अगर मानने जी एक एक लाख रुपे बैलेंस है ठीक है दोनों में फेबरेवल है तो डबीटी मानू ठीक है डबीट एक लाख रुपे बैलेंस है अब चेक इशू किया चेक इशू किया मतलब पेमेंट किया कितने का 25,940 का तो माननों 25,000 मानते 25,940 का अगर यह किया है तो क्यास बुक में आपने क्या इंट्री करी होगी अपना बैंक घटा लिया होगा 25,940 से तो यहां पर कितनी होगी 74,060 रुपे आपका दिख रहा होगा लेकिन यहां पर अभी भी एक लाख रुपे दिख रहे होंगे तब 74,060 रुपे को एक लाख रुपे बनाने हैं क्या करना परेगा क्या करना परेगा इसमें एड करना परेगा लेकिन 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 यहां पर आप की तरफ से चलना है और क्यास्बुक की तरह बनना है अब रोहन को आप की तरह बनना है तब रोहन को आप की तरह बनना आ यह 1,000,001,000,006,000 है यहाँ एक लाघ को 94,002 आट करने के लिए क्या होगा यह माइनस करना होग थना होगा 25,940 इसले चेक डिपॉजिटेड, दो चेक डिपॉजिट किये थे, 49 के और 250 के, ये दोनों, जो की डिपॉजिट होनी थी, जिसकी ग्रेडिट जून में मिली, तो हम कब बना रही, 31 माई को होती, 31 माई को एक प्रेसंट डिफरेंस आएगा, क्योंकि जून में क्रेड़ मिली है, अगर ये माल को अमड़ी reconciliation बना रहे हैं तो हम ने एक तारीक टारीक करी इन्होंनी 31 तारीक करी बस इतना सा यंदर होगा ना लेकिन balance तो match कर जाएंगे तब इसकी इंट्री नहीं होती हां इंट्री क्यों हो रहे है क्योंकि यह 31 माई माई को बना रहे है और यह जून में इसका क्रेडिट आया और चेक दिपाजिक आपने इतना अमोंट बढ़ा दिया क्योंकि चेक डिपॉशिंट आपके कस्टोमेर के हैं तो आपने क्या किया अब का बैलेंस हो गें एक लाइस फेसाई बनाओ में Canadian रहेगा तीसलिए यह एड हो गया ठीक है चेक डिजॉनर ठीक है हुई थी पत्चिस्च रुपे की डिजॉनर दिख रही थी हम यह मान के चल रहे हैं यहां जो क्वेस्चन बोल रहे हैं देखो कुछ न कुछ तो आपको मानना परेगा यहां बोला कि डिजॉनर अगर यह बोला है इसका मतलब यही वान के कैस्ट बोग में इंट्री नहीं हुए थी इसलिए हमारे पास दिया है अगर कैस्ट के इंट्री होई जाती तो इसका कोई फैक्ट इन ही पड़ता है तो चेक डिजॉनर रिकॉर्डड वनली इन पास्बुक मैं इस तरह स कि यह था ठिक है कैस में और बैंक में एक एक लाक बैंक में क्यूं होगी और आपके बैंक में सिर्फ चार्जेज लगेंगे आप कभी चूर्जीं लोगेगर तो अगर मालो आपने कोई चेक इसु करा और वो डिजॉनर हो गया है तो आपके बैंक में डिजॉनर के चार्जेज लगेंगे सिर्फ उनके बैंक में डेबिट और क्रेट की इंट्री होगी अब समझ रहे हो अच्छे देखो चेक डिजॉनर क्यों हो तो मतलब यहां पर जनरली जब हम जब हम चेक डिजॉनर बोल रहे हैं तो मतलब क्या हो किसी ने मुझे चेक दिया हमने उसको जमा किया होगा जमा किया होगा तो हमने क्या किया होगा इंट्री करी ठीक है एक लाग रुपे एक लाग रुपे ठीक है जब भी जब बैंक में जाती है California आप देखोगे उसकी द तो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं था लेकिन यह डिजॉनर हो गया तो उन्होंने फिर डेविट करा यह 25 रुपे एक सिंपल सी चीज है अगर एक लाख रुपे बैलंस दे एक लाख रुपे बैलंस आज डिजॉनर हो गया तो आपकी यहां पर दिख रही होगी 75,000 रुपे करनी होगी तो हमने 25 रुपे एड कर ली अब क्या करेंगे यहां इस कॉलम से में शुरू की थी इसको पूरा एड किया फिर यह एड हम यहां लेके गए और बैलंस जो निकाल लिया यह बैलंस पर कैस्पुक होगी सिंपल समझ माई कोई रट्टा नहीं मारना है सिंपली सू विधे बस इसको एड कर लेंगे फिर यहां पर यहाँ पर देंगे फिर आनल सर करेंगे इसको यहां पर लिग देंगे और जो भंशलेंगी बहुत अच्छी बात है mathematically आपको एक्जाम में अगर यह solve करना हो बहुत अच्छी बात है ऐसे आप solve कर सकते हो अगर यह 45 डेबिट बैलन्स होता है यहां मैंने क्या लिखा डेबिट सोज है इतना डेबिट डेबिट मतलब क्या हुआ अगर बैंक में डेबिट है बैंक के हिसाब से अगर बैंक के हिसा प्रजेंट मेंने कर दिया देखो इसको एड करा इसको एड करा यह निकल गई यह तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है कुछ नहीं करना है मैथमेटिक से सिमिलरली फिर उसको बैटर प्रजेंटेशन के लिए अगर इसको इधर कर दो इसको पहले आड कर लो फिर जो बैलेंस बचेगा यहां लिख दो यह तो सही है लेकिन कॉंसेप्ट कहां है सर तो सर मुझे कॉंसेप्ट तो समझाओ क्या है अच्छे एक चीज बताओ अगर ओ की ओवरड्राफ्ट लिमिट है और बिजनेस न और चेक कार्थी 25,940 की तो आपके पास अब टोटल ओवरड्राफ्ट कितनी हो जाती बैंक मतलब इसके हिसाब से कैस्बुक के हिसाब से एक लाग 25,940 रुपईया लेकिन बैंक में तो आई ही नहीं बैंक में आई नहीं तो अब जरा रूहन को अपने जैसा बनाओ जब एक लाख रुपई को एक लाख 25,940 करने के लिए क्या होगा 25,940 एड करनी होगी देखो यह एड हो रही है ठीक है इसले चेक डिपोजिटेड बट नॉट कलेक्टेड बार सट सो पचास रुपई की मालो बिजनेस में चेक में डिपोजिट करा एक लाख रुपई का बैलेंस था ओवरड्राफ तो अगर पासट सो पचास का हमने चेक डिपोजिट करा तो मेरी बैलेंस कम हो जाएगी मतलब 93,750 रुपीज बचेगी लेकिन यहां पे बैंक के हिसाब से कितनी एक लाख की ओडी बचेगी ओवरड्राफ तो हम क्या करेंगे अच्छा भीया क्या है एक लाख को 93 बनाना है तो हम 6,250 रुपीज में से गटा देंगे देखो गटा रहा हूं चेक डिजॉनर रिकॉर्डर वनली इन पासबुक क्या है एक लाख रुपे मानलो ओवरड्राफ ती डिजॉनर हो गए डिजॉनर हो गई त है तो क्या करेंगे इसमें से माइनस कर देंगे ठीक है देखो माइनस कर रहे है अब यह प्लस माइनस मत देखो यह अपने एड़ करा और यह इसको माइनस करा यह समझवार रही है अच्छा एक चीज मैं आपको बताना साहिए बूल गया ओबरड्राफ लिमिट होती क्या है देखो यह concept आपको समझवा है ना ओवर्ड्राफ्ट लिमिट क्या होती है जैसे मालोक की बैंक क्या करती है एक बोल देती है कि ठीक है हम आपको बिजनेस करने के लिए एक लाख रुपे हम आपको दे रहे हैं ओवर्ड्राफ्ट मतलब आप एक लाख रुपे तक का आपके प और हमारे भुक में यहीं क्या हो जाएगी हैं यहां हमारे वुक में क्या होगे लगे क्लिए है पका हाँ अब आगे चलते हैं तो यह थो उग्ट क्या सक्षाट और फैज़रेवल वाली बात हैं अब जो हम नेक्स्ट करेंगे ना वह हम ठोड़ासा एक चीज और इसमें अच्छा देखो क्या हुआ न आपने क्या बोला adjusted cash book क्या होता है ध्या होता है देखो दो तरीके के entry होती एक timing difference वाली एक error Omission वाली यह तो आपको समझ में आ रही है अगर क्यास book हमने बनाया उसमें error and omission की सारी entry कर दी करके जो balance निकाला ना उसको adjusted cash book बोलेंगे, simple सी बात है, अच्छा ये हम क्यों कर रहे हैं, adjusted cash book, देखो ऐसा है, BRS में न दो तरीके हैं, एक है कि आप without preparing adjusted cash book आप BRS बना सकते हो, एक by preparing, after preparing adjusted cash book आप bank reconciliation बना सकते हो, दोनों में अंतर क्या है, कुछ अंतर नहीं है, balance तो उतनी यहानी है, अच्छा अभी तक जो हमने किया था उपर जो भी एक्जामपल किये थे, वो बिना adjusted cash book बनाए हुए, अच्छा ये होता क्या है, फोड़ा बेटर रिप्रेजेंटेशन, adjusted cash book अगर आप बना लो ना, तो error omission तो हट गई, सिर्फ timing difference वाली entries रह जाती है, समझ में आई, चलो इसका practical जब करेंगे तो यह और भी अच्छे से समझ में आएगी आपको, मैंने बोला था आपको, कि example one आपको note करने के लिए, वो note करके ही रखना, क्योंकि इसमें भी उसका हम use करेंगे, ठीक है, तो आप समझो, देखो, आओ, यहाँ, example one में क्या था आपका, example one में आपका क्या था, आपने note करके रखा होगा, उसमें था कि bank balance दिया हुआ था, cash book 50,000 रुपे, check issued but not presented 6,000 रुपे, bank has directly collected dividend of 8,000, तो अब इस बसे मुझे यह बता, bank charges 400 रुपे क्या और 6,000 रुपे जो deposit नहीं हुए थे, ठीक ना, मतलब issue किये थे और जो deposit किये थे, लेकिन create नहीं हुए थे, इसमें से बताओ timing difference किसका किसका है, और error या omission क्या है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था, error omission वो entry है जो आपको पता नहीं चला, पता नहीं चला तो जैसे dividend collected है, वो आपकी error omission है, ठीक ना, उसके बाद bank charges है, वो omission है, क्योंकि आपको पता ही नहीं चला था ना, तो हमने क्या करा, एक, चलो इसको नहीं हम लोग next lecture में इसको आगे बढ़ाएंगे, पहले आप इतना समझ लो कि adjusted cash book किसलिए बनाते हैं, वो आपको समझ में आ गई होगी, यह problem मैं देखूंगा, और next class में मैं आगे भी बढ़ूंगा, एक हम करेंगे, जो CA foundation में जो questions आते हैं, एक दो questions वो भ करेंगे हम लोग, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.